News room live sponsored by Chandragupta academy top floor Rama Govind palace Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। प्रदेश के दिन भर की चार बड़ी खबरों के साथ आपके बीच हाजिर हुए हैं। सबसे पहले Madhya Pradesh की बड़ी खबर। लंबे अरसे के बाद Madhya Pradesh कांग्रेस के अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ और पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष केंद्रीय पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण यादव एक साथ दिखे हैं। अब तमाम तरह की चर्चाएँ हैं। ये भी कहा जा रहा है कि अब आगे आने वाले समय में एकता का संदेश कांग्रेस देना चाहती है कि हम सब एक हैं। कमलनाथ और अरुण यादव ने सलकनपुर पहुंचकर मां विजासन मंदिर में एक साथ पूजा अर्चना की। 2023 की तैयारियां शुरू हो गई हैं Madhya Pradesh में। बीजेपी ने तमाम तैयारियां शुरू कर दी और बारी कांग्रेस की है। और पिछली बार ये भी कहा जा रहा है कि नेता प्रतिपक्ष का पद छोड़ने की पेशकश कर सकते हैं कमलनाथ, जिसके संकेत उन्होंने दो दिन पहले ही दे दिए हैं। इसी दौरान कांग्रेस की ओर से राज्यसभा में प्रतिनिधि भेजने पर भी चर्चा की संभावना जताई जा रही है। ये संभावना ये भी है कि अरुण यादव को राज्यसभा भेजा जा सकता है। एक साथ नजर आने का मतलब यही है, इसके पहले तमाम बैठकें अरुण यादव छोड़ रहे थे, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि धीरे धीरे स्थितियां सामान्य हो रही हैं। इकतीस मार्च को कमलनाथ ने देश में बढ़ती महंगाई के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया था। इस दौरान कमलनाथ ने कहा था कि मैं तो किसी भी पद में रहने का इच्छुक नहीं हूँ, मैंने तो पद के लिए अप्लाई भी नहीं किया था, तो जैसा फैसला होगा ठीक है। मैं तो 2018 में पहली बार अध्यक्ष बना, मैंने तो नहीं कहा था कि मुझे अध्यक्ष बनाया जाए, मैं तो बड़ा संतुष्ट था दिल्ली में, पर 1 मई 2018 से मैं यहाँ शिफ्ट हो गया। मैं तो दो साल से नेता प्रतिपक्ष और अध्यक्ष भी हूँ, कोई आज से नहीं हूँ। मतलब साफ है कि अब अरुण यादव को साधने की कोशिश, 2023 को ध्यान में रखकर तमाम क्षेत्रीय क्षत्रपों के बीच सामंजस्य की स्थिति, ये सब कुछ कांग्रेस ने शुरू कर दिया है। क्या परिस्थितियां निर्मित होंगी भविष्य में, ये देखना बहुत महत्वपूर्ण होगा। दूसरी खबर की बात करते हैं। भोपाल के Maulana Azad national institute of technology MANIT में फर्स्ट और सेकेंड ईयर स्टूडेंट के साथ रैगिंग का मामला सामने आया है। सीनियर्स उन्हें लगातार थप्पड़ मारते हैं, साथ ही उन पर स्मोकिंग के लिए भी दबाव बनाया जाता है। थर्ड ईयर के छात्र जूनियर्स को कैंपस के बाहर रेस्टोरेंट और कैफे तक में जाने नहीं दे रहे। जूनियर्स को क्लासरूम से लेकर फुटपाथ और हॉस्टल तक में रैगिंग का सामना करना पड़ रहा है। इस बारे में यूजीसी की एंटी रैगिंग कमेटी से दिल्ली गोपनीय शिकायत की गई थी। यह शिकायत इकतीस मार्च को ऑनलाइन की गई, जिसके बाद नई दिल्ली से जांच के निर्देश मैनिट की एंटी रैगिंग कमेटी को दिए गए। इस संबंध में मैनिट प्रबंधन कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है। शिकायत हुई है और शिकायत के बाद अब प्रबंधन अभी कुछ नहीं बोल रहा। डिप्रेशन में है जूनियर्स। ये जो रवैया है बड़े संस्थानों में सीनियर्स का जूनियर्स को लेके, ये कहीं ना कहीं शिक्षा भी प्रभावित करता है और एक भय का वातावरण भी निर्मित होता है। ऑफलाइन क्लासेस दो साल दो साल के बाद शुरू हुई हैं मैनिट में, और ऐसी परिस्थिति में अभी तक जब ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी तब ये परिस्थितियां नहीं थी, लेकिन अब जब क्लासेस ऑफलाइन हुई हैं तो ये तमाम मसले निकलकर सामने आ रहे हैं।
तीसरी खबर की बात करते हैं, आखिरकार सिंधिया घराने की एक और पीढ़ी राजनीति में एंट्री करने जा रही है। इसकी शुरुआत भी हो चुकी है। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के बेटे आर्यमान सिंधिया को ग्वालियर डिवीज़न क्रिकेट एसोसिएशन में उपाध्यक्ष बनाया गया है। खास बात यह है कि आर्यमान का किसी भी संस्था संगठन में ये पहला पद होगा। इसके साथ उनके सार्वजनिक जीवन की शुरुआत हो गई है। संभवतः जल्द ही वह राजनीति में भी एंट्री कर सकते हैं। 27 मार्च को जीडीसीए की वार्षिक आम सभा हुई थी। इसमें केंद्रीय मंत्री और जीडीसीए अध्यक्ष ज्योतिरादित्य सिंधिया और वरिष्ठ पदाधिकारियों के बीच नई कार्यकारिणी को लेकर चर्चा हुई थी। अब नई कार्यकारिणी को दिल्ली से हरी झंडी मिल गई है। सिंधिया के बेटे उपाध्यक्ष बनेंगे क्रिकेट एसोसिएशन के। क्या योग्यताएं हैं, ये सवाल बार बार खड़ा होगा। और परिवारवाद जिसकी खिलाफत जिस दल में सिंधिया है वहाँ की जाती है, वहाँ क्या परिस्थितियाँ निर्मित होंगी। खैर, ये सब चीज़ें आम हो चुकी हैं, चाहे राजस्थान के मुख्यमंत्री गहलोत के पुत्र जो क्रिकेट से जुड़े हैं, क्रिकेट कितना खेला है, क्या इतिहास है, इन पहलुओं पर जाने का कोई मतलब नहीं है। आखिरी खबर की बात करते हैं, इंदौर में एमबीबीएस फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट के सुसाइड मामले में पुलिस ने दो छात्रों सहित डीन पर केस दर्ज किया है। एफआईआर से डीन का नाम हटाने को लेकर कुछ छात्रों ने शनिवार को विरोध प्रदर्शन और चक्का जाम किया था, जिसके बाद पुलिस ने 50 अज्ञात लोगों पर केस दर्ज किया है। उधर पुलिस ने पिता के पास मौजूद बेटे से बातचीत की रिकॉर्डिंग को आरोपियों के खिलाफ सबूत माना। टीआई अजय सिंह गुर्जर के मुताबिक चेतन पुत्र दिनेश पाटीदार निवासी मौलाना ग्राम के इंडेक्स मेडिकल कॉलेज के हॉस्टल में फांसी लगाई थी। इस मामले में पुलिस ने कॉलेज के डीन जीएस पटेल और दो सीनियर छात्र दुर्गेश हाड़ा और रो, रोमिल सिंह को आरोपी बनाया है। इस मामले में दुर्गेश हाड़ा और रोमिल की गिरफ्तारी हो चुकी है, जबकि डीन जीएस पटेल को पुलिस ने फरार बताया है। खुड़ैल पुलिस ने चेतन की आत्महत्या के मामले में उनके पिता के पास मौजूद मोबाइल की कॉल रिकॉर्डिंग को आधार बनाया है, जिसमें उसने सीनियर्स द्वारा परेशान करने की बात पिता से कही। चेतन ने सुसाइड से एक दिन पहले ही पिता से बात की थी। उसने पाँच से ज़्यादा सीनियर्स द्वारा परेशान करने की बात कही थी। खाने पीने को लेकर भी आपत्ति ली थी। ये जो परिस्थितियाँ हैं रैगिंग की, दिन प्रतिदिन किस तरह की स्थितियाँ फिर बिगड़ रही हैं। कोविड के बाद जब संस्थान खुले हैं तब इस तरह की घटनाएँ सामने आ रही हैं। डीन का नाम आ रहा है, सीनियर छात्रों का नाम आ रहा है। पुलिस इस मामले में जांच कर रही है और अब देखना है कि आगे और कितनी मजबूत कड़ी और जो डीन फरार हैं उन पर क्या कोर्स ऑफ एक्शन तैयार होता है। तो ये थी प्रदेश के दिन भर की चार बड़ी खबरें। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Vindhya टाइम्स के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.